आदाब दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट रियासी की। डिस्ट्रिक्ट रियासी का पुराना नाम रसियाल था, बाद में ये नाम रसियाल से चेंज होकर रियासी हुआ। एट्थ सेंचुरी में रियासी भीमगढ़ का हिस्सा था। भीमगढ़ को भीमदेव रसियाल ने इस्टेब्लिश किया था। उन्नीस से पहले रियासी को डिस्ट्रिक्ट का दर्जा मिला हुआ था। फिर 1947 की पार्टीशन के बाद डिस्ट्रिक्ट रियासी की तहसील राजौरी और रियासी को अलग कर दिया गया। राजौरी को पुंछ के साथ जोड़ा गया और रियासी को डिस्ट्रिक्ट उधमपुर के साथ मिला दिया गया। अवाम की मुसलसल कोशिशों के बाद 1 अप्रैल 2007 को रियासी को डिस्ट्रिक्ट का स्टेटस मिला। District Reasi chinab river के किनारे पर वाक़ है। Chinab River का पुराना नाम असिकनी था, जो संस्कृत लैंग्वेज का वर्ड है। डिस्ट्रिक्ट रियासी में chinab River पर एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट भी बनाया गया है, जिसे Salal hydro electric power project के नाम से जाना जाता है। Salal hydro electric power project Indus water treaty के तहत जम्मू कश्मीर में इंडिया द्वारा तामीर किया जाने वाला पहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट था। 690 मेगावाट वाले इस पावर प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन 1970 में स्टार्ट हुई और इसका पहला फेज उन्नीस सौ सत्तासी में और दूसरा फेज उन्नीस सौ पचानवे में कंप्लीट हुआ। Salal hydro electric power project की टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट तकरीबन नौ सौ उनतीस करोड़ थी। इंडिया का पहला cable stayed rail bridge district Reasi में है, जिसे Anji khad ब्रिज के नाम से जाना जाता है। डिस्ट्रिक्ट रियासी में दुनिया का सबसे हाईएस्ट rail bridge बन रहा है, जो जम्मू डिवीजन को कश्मीर वैली के साथ कनेक्ट करेगा। तीन सौ उनसठ मीटर की हाइट वाले इस rail bridge को chinab rail bridge के नाम से जाना जाता है और ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि दिसंबर 2022 में इसकी इनॉग्रेशन हो जाएगी। डिस्ट्रिक्ट रियासी में bhimgarh fort भी बहुत फेमस है। इस फोर्ट को Reasi fort के नाम से भी जाना जाता है। शुरू में इस फोर्ट को किंग भीमदेव रसियाल द्वारा मिट्टी से बनाया गया था। बाद में इस फोर्ट को पत्थर से रिकंस्ट्रक्ट किया गया राजा ऋषिपाल राणा द्वारा। प्रेजेंट टाइम Reasi fort को कंस्ट्रक्ट किया था राजा गुलाब सिंह ने 1817 में। रियासी विजिट करने वाले लोगों के लिए ये एक अट्रैक्टिव प्लेस है। Reasi fort को उन्नीस सौ उनानवे में archaeological department of Jammu and Kashmir के हैंडओवर किया गया। सियार बाबा वाटरफॉल डिस्ट्रिक्ट रियासी के कोटला विलेज में chinab River के किनारे पर वाक़ है और एक बहुत अट्रैक्टिव टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है। डिस्ट्रिक्ट रियासी में त्रिकुटा हिल्स पे vaishno Devi श्राइन भी बहुत फेमस है। हिंदू रिलीजन में ये एक होली प्लेस है और हर रोज हजारों की तादाद में लोग वहां विजिट करते हैं। इसके अलावा बाबा धानसर टेम्पल भी डिस्ट्रिक्ट रियासी में बहुत फेमस है। जम्मू कश्मीर में पहला wind power project district Reasi में बनाया गया, 25 मेगावाट की पावर जनरेट करने वाले इस wind power project को 2017 में स्टार्ट किया गया और इसकी एस्टिमेटेड कंस्ट्रक्शन कॉस्ट तकरीबन 46 करोड़ है। District Reasi में सुल्लू पार्क भी एक बहुत ही फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। ये पार्क डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर रियासी से चार किलोमीटर दूर रियासी कटरा रोड पे अंजी रिवर के किनारे पर वाक़ है। इसके अलावा ज़ियारत बाजी मियाँ इस्माइल साहब और डेरा बाबा बंदा बहादुर भी District Reasi में बहुत फेमस हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। इसी तरह की और informative video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक पर। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।